रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध को खत्म करने के लिए बातचीत का सिलसिला जारी है। बता दें कि दोनों देशों के बीच तीन चरणों की बातचीत हो चुकी है। हालांकि अब तक कोई नतीजा नहीं निकल पाया है। वहीं रूस ने धमकी दी थी कि अगर कोई अन्य देश यूक्रेन की मदद करता है तो उसे भी युद्ध में शामिल माना जाएगा। अमेरिका ने रूस पर कई प्रतिबंध तो लगा दिए हैं और अब नाटो देशों को यूक्रेन को फाइटर जेट देने की भी मंजूरी दे दी गई है। हालांकि अभी किसी देश ने यूक्रेन को लड़ाकू विमान देने का कोई मजबूत प्लान नहीं बताया है। रूस और यूक्रेन की जंग का आज तेरहवां दिन है। इस बीच सबसे बड़ा अपडेट ये है कि युद्ध विराम को लेकर दोनों देशों के बीच तीसरे दौर की बातचीत भी बेनतीजा रही है। सोमवार को बेलारूस में हुई इस बातचीत में युद्ध के बीच लोगों को निकालने के लिए यूक्रेन में ह्यूमन कॉरिडोर बनाने पर सहमति नहीं बन पाई। इस बीच एक अच्छी खबर यह है कि रूस ने लगातार दूसरे दिन रूस के नागरिकों को निकालने के लिए सीज फायर जारी रखने की बात कही है। कीव, खार्किव, सुमी, चेर्निहिव और मरियोपोल शहरों में युद्ध विराम रहेगा। वहीं सोमवार को भी इन्हीं पांच शहरों में संघर्ष विराम रखा गया था। इधर रूसी बमबारी के बीच लोग अपनी जान बचाने के लिए यूक्रेन छोड़ रहे हैं। इनमें बच्चे, बुजुर्गों से लेकर बीमार तक शामिल बताए जा रहे हैं। यूक्रेन के हालात बद से बदतर होते हुए नजर आ रहे हैं।